You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always.
तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? मुझे उम्मीद है कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। यहाँ हम एपिसोड नंबर सेवन को स्टार्ट कर रहे हैं। एपिसोड में आगे जाने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझे सपोर्ट करें। अगर आपको ये वीडियो बहुत पसंद आती है तो हमेशा की तरह हमारा टारगेट होता है दस comment करने का और वन के व्यू करने का। अगर आप ये दोनों टारगेट पूरा कर देते हैं तो मैं जो हूँ ये एपिसोड जल्द से जल्द ले आता हूँ। अगर आप नहीं कर पाते हैं तो मैं इस एनिमेशन को यहीं स्टॉप कर देता हूँ। चलिए फिर आप ज़्यादा देर ना करते हुए इस एपिसोड को मैं स्टार्ट करता हूँ। एपिसोड के स्टार्टिंग में देखते हैं कि कौन और उसके दोस्त जो है यहाँ पर एक जगह पे आए होते हैं, जहाँ पर आप हॉट स्प्रिंग ले सकते हैं, जहाँ आप बाथ ले सकते हैं। कौन भी यही कहता है कि लगता है यहाँ पर हॉट स्प्रिंग की जगह है। ये जगह बहुत ज़्यादा ही खूबसूरत दिख रही होती है और साथ में यहाँ खेलने के लिए बहुत सारे गेम भी होते हैं जो आप नहाने के बाद खेल सकते हैं। यहाँ जो है वो कहता है कौन की ये तो बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट वर्ल्ड लग रहा है मुझे। तो यहाँ पर स्टील कहता है कि हाँ ये फेमस है हॉट स्प्रिंग के लिए। फिर हम देखते हैं मारिन कहती है कि ये तो मेरे स्क्रीन के लिए बहुत ही अच्छा होगा। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर वो जो है कहता है अच्छा अच्छा मैं समझ गया तुम्हारी बात। फिर यहाँ प्रिंसेस जो होती हैं कौन को कहती हैं कि तुम क्या समझ गए हो? तो वो कहता है कि नहीं नहीं मैं ऐसे ही कह रहा था, आपको कोई प्रॉब्लम है क्या इस बात से कि मैं कुछ ऐसे ही हूँ कर रहा था? तो कौन कहता है कि मैं बस थोड़ा सा थक गया हूँ क्योंकि ये जो जगह है वो लड़कियों के लिए तो काफ़ी अच्छी है बट लड़कों के लिए अजीब सी है क्योंकि यहाँ पर हम लोग जो है अलग अलग बात लेते हैं, इसीलिए मुझे ऐसा लगता है। तो यहाँ प्रिंसेस कहती हैं कि तुम तो बच्चों की तरह बात कर रहे हो, बड़ी अजीब चीज़ है। यहाँ पर जो कौन है वो कहता है अजीब चीज़ है, अब क्या बात कर रही हैं। तभी स्टील बोलता है बीच में, तुम्हें क्या लगता है कि सिर्फ यहाँ पर हॉट स्प्रिंग ही मिलेगा और भी कुछ मिलता है? यहाँ पर बहुत जुगाड़ वाला सर्विस भी मिलता है जिसे देखकर तुम्हें मजा आ जाएगा। अब जो कौन होता है भागकर इसके पास आ जाता है स्टील के बारे पास। वो कहता है कि क्या पार्टी वार्टी भी कर सकते हैं? तो वो कहता है कि हाँ कर सकते हैं। तो क्या वो भी कर सकते हैं? तो वो कहता है कि हाँ वो भी कर सकते हैं। तो यहाँ मारिन कहती है कि हाँ तुम मेरे साथ कर सकते हो। तो वो कहता है कि नहीं मुझे तुम्हारे साथ कुछ भी नहीं करना है, तुम चुप हो जाओ। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पे जो स्टील है वो बताता है कि जो जिस हिसाब से जिसको जो पसंद है वो उसी हिसाब से चूज कर सकता है। अब यहाँ जो स्टील और वो जो पैट होता है दोनों बहुत अजीब फेस बनाते हैं। तो यहाँ मारिन कहती है कि अच्छा मैं भी करना चाहती हूँ। तो वो कहता है कौन की अरे तुम चुप हो जाओ। वो कहती है कि तुम्हारे लिए तो अच्छा है कौन। फिर हम नेक्स्ट सीन में देखते हैं कि वो जो है हॉट स्प्रिंग के मेन जगह पे पहुंच जाते हैं, यानी अपने होटल के अंदर। फिर हम देखते हैं कि उनका स्वागत जो होता है यहाँ पर हो रहा होता है और यहाँ पर जो हमारी मारियन है वो बहुत ज़्यादा ही खुश है। वो कहती है कि मैं ज़्यादा देर इंतज़ार नहीं कर सकती। स्टील यहाँ पर मारियन और प्रिंसेस का रूम दिखाता है जो बहुत ही अच्छा होता है।
स्टील बताता है कि यहाँ पर रूम के बाहर ही हॉट स्प्रिंग का बात लगाया है, जहाँ आप लोग बात कर सकती हैं। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर वो कौन को लेके आता है। वो कहता है कि ये हमारा रूम है। इनका रूम जो है एक माचिस के खोखे की तरह होता है, यानी बहुत छोटा होता है और वो रूम के अंदर आते ही तैयार हो जाता है। कौन कहता है, तुम इतनी जल्दी कैसे तैयार हो गए नहाने के लिए? क्योंकि कौन तो अभी तक शूज़ के लेजी खोल रहा होता है। तभी वो कहता है कि अब तुम्हें क्या पूछ रहे हो? तुम्हें तो पता ही है कि मुझे जल्दी से बात लेना है और उसके बाद जो है वो कुछ करना है मुझे। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर वो जो है बात लेने आ जाता है और यहाँ कौन जो है सीधा जाके जंप कर देता है और जंप करने के बाद वो जो है तैरना शुरू कर देता है। यहाँ पर जो स्टील है वो कहता है कि कौन ये हॉट स्प्रिंग में ऐसा नहीं कर सकते हैं, तुम्हें कुछ पता है या नहीं पता है, तुम कभी हॉट स्प्रिंग में गए हो नहीं, मुझे लगता है ऐसा। फिर हम देखते हैं कि वो शांत हो जाता है, कौन दोनों बैठ जाते हैं और यहाँ पर वो बहुत ज़्यादा ही रिलैक्स कर रहा होता है। वो कहता है कि मैं घर भी जाना चाहता हूँ, बट हम देखते हैं जब वो नीचे देखता है तो उसका जो छोटू होता है वो बिल्कुल बल्ब की तरह जलने लग जाता है, जिससे कि वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है।
है।
उसे समझ में नहीं आ रहा है कि छोटू इतना ज़्यादा हरकत क्यों कर रहा है। फिर वो जल्दी से भाग जाता है यहाँ से, क्योंकि वो चेक करना चाहता है रूम में जाकर कि छोटू को क्या हुआ है। वो जल्दी से कपड़े पहनकर बाहर से जा रहा होता है, साथ में छोटू को ढक रखा होता है। नेक्स्ट सीन में हम देखते हैं कि इरिक सामा उसके आगे से ही आ रहे होते हैं और यहाँ पर बेचारा कौन बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है, वो जल्दी से छुप जाता है। और फिर हम देखते हैं कि जो हमारा वेरिएशन है वो बाहर गाड़ी लगा के खड़ा होता है और वो यहाँ से किसी और बात में चला जाता है। हम देखते हैं कि यहाँ पर जब वो रूम के पास पहुँचता है कौन, तो गेट खोलने की कोशिश करता है, बट गेट जो होता है वो लॉक होता है और चाबी होती है स्टील के पास। तभी हम देखते हैं कि इरिक सामा दोबारा उधर से घूम कर आते हैं, क्योंकि जो इसे घुमा रही है उसे कुछ नहीं आता है। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर जो कौन होता है अपने छोटू को पकड़ के ऊपर चला जाता है। फिर वो कहता है कि मुझे जो है कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा। फिर वो प्रिंसेस और मारियन के रूम में आता है, वो खटखटाता है गेट को, बट कोई गेट खोलता ही नहीं है। वो बहुत ज़्यादा ही गिड़गिड़ाता है, क्योंकि वो जो है अपने छोटू को लेकर बहुत ज़्यादा चिंता कर रहा है, क्योंकि उसका छोटू एक बल्ब की तरह बिहेव कर रहा है। फिर हम देखते हैं यहाँ से दोबारा वो लोग गुजरते हैं। फिर इरिक सामा फिर ये देखते हैं कि ये जो है खंभे में छुप जाता है। वो कहता है कि कब तक ऐसे करता रहूँगा, मुझे समझ में नहीं आ रहा है। फिर वो दोबारा जो है हेल्प लेने जाता है स्टील से, पर हम देखते हैं कि स्टील जो है यहाँ से बात ले चुका है, बट वो यहाँ पर है नहीं। अब वो सोचता है कि वो जो है वहीं पे गया होगा जिस बारे में बता रहा था कि वहाँ सेटिस्फाई हो सकते हैं। वो कहता है कि वो जो है वो वहीं पे गया होगा जेंटलमैन प्ले ग्राउंड के अंदर। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर इरिक सामा जो है बात लेने आ जाते हैं और वो जो है जाके नीचे बकेट के अंदर छुप जाता है। वो कहता है कि मैं तो बहुत ज़्यादा ही परेशान हो गया हूँ, क्योंकि यहाँ जो इरिक सामा होता है वो उसी के यहाँ पे शॉर्ट स्प्रिंग में आ जाता है और यहाँ पर वो नहाना स्टार्ट कर देता है। इसके बेचारे के बॉल्स नहीं है तो ये जो है पानी के आगे फवारे के आगे खड़ा हो जाता है। इसको ऐसा लगता है कि जो इसका छोटू है इस तरह से जग जाएगा, बट ऐसा नहीं होगा। वो यहाँ पर जो कौन है वो सोचता है उसे देख कर कि मैं यहाँ पे हंस भी नहीं सकता हूँ। फिर वो दोबारा प्रिंसेस के रूम में पहुँचता है और दोबारा खटखटाता है, पर प्रिंसेस यहाँ मसाज करवा रही होती हैं तो वो लोग जो है यहाँ पर आती ही नहीं है बाहर। फिर वो जो है सोचता है कि मुझे उसी को ढूंढना पड़ेगा स्टील को। फिर वो जो है यहाँ पे बाहर आ जाता है जहाँ पे सभी लड़के लड़की उसको देख रहे होते हैं, क्योंकि उसका छोटू जो है यहाँ बहुत ज़्यादा चमक रहा होता है। वो छुपाने की कोशिश करता है बट छुपा नहीं पाता। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर जब वो पहुँचता है तो बहुत सारे ब्रोकर उसे बुला रहे होते हैं अपने छोटू को शांत करने के लिए, क्योंकि शांत करने के लिए उनके पास जुगाड़ है। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर जो कौन होता है वो सोचता है कि वो कहाँ जा सकता है। फिर वो सोचता है कि स्टील को एनिमल्स पसंद है, तो क्या जो वो है अपनी फैसिलिटीज़ को पूरा करने के लिए एनिमल्स गर्ल्स के पास गया होगा। फिर हम देखते हैं कि वो जो है एक किटी हाउस के पास पहुंचता है, जहाँ एक बंदे से पूछता है कि यहाँ पर क्या है। फिर यहाँ पे जो बंदा बताता है कि तुम पानी पीते पीते यहाँ पर एक कैट के साथ खेल भी सकते हो, बच्चों के लिए तो पानी ही है। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर जो है यहीं बैठा होता है स्टील, जो खेल रहा होता है और पानी पी रहा होता है। वो कहता है कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो, मैं तुम्हें कब से ढूंढ रहा हूँ, तुम्हें पता है इरिक सामा यहाँ घूम रहा है। ऐसे बोलते बोलते वो घर जा रहे होते हैं। तभी स्टील का ध्यान जो जाता है वो इरिक सामा पे जाता है। फिर वो जो है यहाँ पर उसे उठाकर सीधा ले आता है यहाँ बाथ टब में। वो जो है यहाँ पैर रख लेते हैं और फिर हम देखते हैं कि एकदम से जो यहाँ पर होता है कौन जलने लग जाता है, यानी उसकी पूरी बॉडी जो है ग्लो हो जाती है। तो वो पूछता है स्टील की ये तुम्हारी बॉडी ग्लो क्यों कर रही है। अब यहाँ कौन और परेशान हो जाता है, क्योंकि पहले छोटू जो था वो ग्लो कर रहा था, अब पूरी बॉडी ही ग्लो कर रही है। सभी लोग उसे देख रहे होते हैं। वो कहता है कि पता नहीं ये क्या डिस्कवर हो गया है मुझसे। फिर हम देखते हैं कि वो रूम में आ जाते हैं और कहते हैं कि हम ऐसे ज़्यादा नहीं कर सकते हैं। फिर वो सोने के लिए चले जाते हैं, बट सोते हैं जब लाइट बंद करते हैं तो स्टील कहता है कि अरे बाप रे, यहाँ तो बहुत ज़्यादा रोशनी आ रही है। फिर यहाँ जो स्टील होता है वो कहता है कि इस तरह तो हम लोग जो है रात भर सो ही नहीं सकते, हम इस बात को ऐसे इग्नोर नहीं कर सकते। अगर तुम सोचो कि ये तुम्हारे पूरी ज़िंदगी तुम्हारी बॉडी जो है ग्लो करती रहे तो क्या हो। तो फिर वो सोचता है कि जब ये इंटरव्यू देने जाता है कौन, तो वहाँ उससे पूछते हैं कि तुम्हारी बॉडी जो है इतनी ग्लो क्यों कर रही है, तो उसे निकाल देते हैं कंपनी से, क्योंकि कौन की बॉडी क्यों ग्लो कर रही है उसे खुद ही नहीं पता है, तो वो उसको क्या बताएगा। फिर हम देखते हैं कि जब वो ब्लड डोनेट करने जाता है तो नर्स भी उसे मना कर देती है कि तुम ब्लड डोनेट नहीं कर सकते हो। फिर हम देखते हैं कि जब वो शादी के बाद रात वाले दिन जाता है तो वो उसकी कहती है वाइफ की लाइट बंद करो, पर वो लाइट बंद ही नहीं कर पाता क्योंकि खुद ही लाइट होता है। अब जो कौन होता है ये सारी बातें सुनकर बहुत ज़्यादा ही डिप्रेशन में चला जाता है। वो कहता है आज तक तो मैंने कुछ किया नहीं अपनी छोटू के साथ किसी के लिए, तो अब मैं क्या करूँगा। फिर वो जो है यहाँ पर दोबारा बाथ टब में जाता है, क्योंकि उसे लगता है कि जब मैं बाथ टब में गया था तो मेरी बॉडी ग्लो करने लग गई थी, क्योंकि मुझे लगता है कि मेरे अंदर हाइपरिन पावर है, उसी वजह से। फिर वो जब बाथ टब में जाता है तो उसकी जो ग्लोनेस है वो ख़त्म हो जाती है। हम देखते हैं कि एक और नई प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है, क्योंकि यहाँ पर इरिक होता है।
इरिक जो होता है यहाँ पर वो बैठा होता है, वो कहता है कि तुम मुझे नहाते हुए देख रहे थे क्या? तो वो कहता है कि नहीं। तो वो कहता है चलो फाइट करते हैं क्योंकि तुम्हारी बॉडी जो है फाइट करने के लिए तैयार है। तो वो कहता है कि हम बिना कपड़ों के मर गए तो कैसा लगेगा तुम्हें? तो वो कहता है अच्छा अच्छा तुम सीख सही कह रहे हो। फिर कौन कहता है थोड़े कपड़े पहन लेते हैं। हम देखते हैं कि यहाँ पर इरिक कपड़े पहन रहा होता है, बट कौन जो है बड़ी ही जल्दी से पहन लेता है कपड़े और अपना एक झाड़ू उठाकर सीधा उसके मुंह पे मारता है, जिससे कि वो बेहोश हो जाता है इरिक। और अगर तुम्हें बहुत मज़ा आया हो तो तुम प्लीज़ इसे शेयर कर देना ताकि हमारे जल्द से जल्द वन के पूरे हो जाएं इसके ऊपर व्यू, और मैं आपके लिए जल्द से जल्द नेक्स्ट एपिसोड ले आऊँगा। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। Over and out.